अब वेलकम ट्रावर्ट चैनल आज हम लोग करने जारे हैं इलेक्टिसीटी का इक इंपॉर्टन कुश्चन्स जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाले हैं जो बच्चो जो भी निट के त्यारी कर रहे हो या जेए की त्यारी कर रहे हो या बिट सायर के एक्जाम द हो लग है find the equivalent resistance between point A and E between point A and E resistance of each resistor is R हर एक जो आप रहे हैं सबकी वेलू सेम है capital R ठीक है तो इसका हम लोग करने वाले हैं तो इस तरह के कुछन को अगर आपको solve करना है तो कुछ बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा क्या रखना पड़ेगा अभी बताता हूं हमारे लिए एक क्रॉस हमारे को काम करनी है सर्किट की जो टोटल रेस्टेंस वह फाइंड करनी है तो पहले आप A और E को अलग पॉइंट ऐसे ल प्लेक्ट है कौन बी और डी वी जोएयन आइसे बीच नहीं है डी जोएयन जे से यहां भी कोई इनके बीच को रेस्टेंस नहीं है यानि की Bi और DJ बिए डीजे सेमगे पोटेंसियल पे होंगे यह तो यह सेमगे फ्लेस वाले सेंगे स्टेंसियल पे होते हैं आप एक काम करोगे एक साथ यहां पर लिखो कि पॉइंट बी दी आई जए और फाइट एक जगह लिखो गे इस प्रेजेंटर भाई वह सिंगल प्रेज्ट कियों कि दू सिमेट्री आप क्या सकते आप आप सकता है तो फोटि को आप सेंपर एक सब्सक्राइब क्रोंग से पोइंट से एक यह तो आप दिखा Aur के चारों प्वाइं प्वाइब निशिफ अब आफ के हमाने पास इसार्ट कॉन वाइट से जुड़े वह पॉइंट एक जो स्यमेंटिकली प्लेस्ट है तो f और h को भी आप single point से दिखाऊगे f,h तो यहां भी आपके question से ऐसे दिखाना पड़ेगा f और h ठीक है g common है f अब आप ध्यान से देखो कि fg और hg आपके सामने है fg और hg तो आप g point यहां के दिखा दो जी पॉइंट और यहां से क्रेश्टेंश जोड़ेगो जी और fg और fh रेश्टेंश आपको दिख गया यहां पर आपके दिखा दिया डाइग्राम में अब बी के साथ fp लगा होगा है बी के साथ f रेश्टेंश है तो आप क्या करोगे यह point यह दिखा दिया और dh dh के बीच में भी रेश्टेंश है ऐसे दिखा दिया चलो आगे क्या करें आगे जी और सी के बीच में एक रेश्टेंश है तो आप इस पॉइंट से इस पॉइंट से इस पॉइंट से इस सारे dh by single point this one BC can be gc के साथ है एक resistance है हमारा गी आप जीफ आथी अरुछा दिया ic यहां पर आए भी तो पॉइंट था ना तो ic एक resistance है जै भी और तो जे के है जण लोग के आसे करें सब्सक्राइब आप ने ने यह मतल पार ऊदा यह लोगने वाटन थी कुछ यह आर होने हैं a और e है ठीक है ना? यह R दू हो गया है यह हो गया R नीच हम भिया R दू नीचल भिया R बॢ़र भिया R भी आरपी यह यह दो आरा कितू है यह दो आरा है R गैल मैं यह लेकिन अब देखो यहां पर सिंपल हो गया कोई भी यह बंदा इसको सॉल्ट कर सकता है ठीक है आप लग वीडियो को पाउस कर दो अब कुछ से ट्राय करके देखो देखो क्या आता है अंसर नहीं होगा तो पूरे वीडियो आपकी के लिए बना रहा हुए अब यह तीनों सीरीज मे और हां इंपास करें लिए तो तो अर्विलेगा आपको टुआर मिलेगा लास विए कि आपको लिए ना भवाल अर्वाग में बड़ा सिंपल हो गया तो यह क्या मिलेगा हार बाइटू यह आ पार मैं तो आपको मिलेगा आर अपॉन 2.5 राइट 1 बाइ 2 प्लस 2 तियम जिल जाएगा आपको 2R बाइ 5 2R बाइ 5 बिल गाए इंदो लोगा कॉंबिनेशन ठीक है ना तिनको हटाओ यहां लगाओ 2R बाइ 5 2R बाइ 5 लगाओ यहां लगाओ दो बाँ ऐसे 2R बाइ 5 अब यह तीनों देख्वा हमारे को YE के लिए काम करना है के लिए के लिए काम करना है इसको बाइट में करेंगे इन तीनों के प्रेंट निटावशन सीरीस में होगा आर्वाइ 2R बाइट बाइट वार है आल प्लस 2R by 5 आर प्लस 2R by 5 क्या होगा 7R by 5 यह आपको मिल गया सेवन आर्वाइब आप यहां लिखोगे ऐसे सेवन आर्वाइब फिर आपको पारलर में मिल गया है तो आप इसको जानते हूं क्या करना है सब्सक्राइब आर्वाइब लेकिन लाइप कॉमेट सब्सक्राइब कर लो टाकि आपको एसे वीडियो सोल्शं भी बीटे रहेंगे बाइब बच्चों टेक केरी